हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक कुमार हाजिर हूँ एक नए video के साथ। और आज का जो video है वो हम बना रहे हैं fireflies के बारे में, यानी jugnu. जी हाँ, आपने नाम तो सुना होगा jugnu का, जो रात में चमकते हैं। अक्सर हम लोग जो jugnu होता है वो गांव में या फिर गुफाओं के तरफ ये आपको रात पर चमकते हुए दिखेंगे। और जब वो एक साथ चमकते हैं तो इतने ज़बरदस्त, इतने सुंदर लगते हैं कि आप मतलब आप बयां नहीं कर सकते हो। आप अगर आप गांव में या फिर कभी वैसे सुनसान जला इलाके में, जंगलों में अगर आप कभी मौका लगा होगा तो ज़रूर आपने नोटिस किया होगा jugnu को। जी हाँ, jugnu के। तो jugnu के बारे में आज हम लोग कुछ जानेंगे कि भाई ये jugnu चमकते हैं, लेकिन आ, बहुत दिनों तक ये रहस्य बना रहा कि आखिर jugnu चमकते कैसे हैं। सबसे पहले मैं बताना चाहता हूँ कि jugnu के चमकने के पीछे मुख्य कारण है कि वे भोजन की तलाश कर, करते हैं और साथी को आकर्षित करने के लिए। ठीक है, jugnu के शरीर में होने वाले रासायनिक प्रतिक्रिया यानी केमिकल रिएक्शन के कारण ही वे चमकते हैं। इस तरह के लाइट प्रोडक्शन को, यानी जो उससे जो लाइट जो प्रोडक्ट प्रोडक्शन होती है तो उसे हम लोग बायोल्यूमिनेसेंस कहते हैं। ये केमिल्यूमिनेसेंस का एक रूप है। कुछ ऐसे भी जीव हैं जो वो भी चमकते हैं और मैं उनका कुछ नाम बताना चाहता हूँ। आप लोग स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। और वैसे जीव को बायोल्यूमिनेसेंट जीव कहते हैं। ठीक है, तो पहला नाम मैं लेना चलो चाहूँगा, ग्लो वॉर्म्स के नाम भी आप सुने होंगे या इंटरनेट पर आप जब सर्च करोगे तो मिल जाएगा। ये इसी तरह के हैं, इसके बहुत सारे डिफरेंट स्पेसीज होते हैं। तो ग्लो वॉर्म होते हैं, ये भी चमकते हैं। रेल रोड वॉर्म्स हैं दूसरे, तीसरे हैं फ्लैश लाइट फिश, चौथे हैं गल्पर इल, पांचवे हैं वाइपर फिश, छठे कैट शार्क, सातवां ब्लैक ड्रैगन फिश। है तो बहुत सारे जीव, मैंने आपके आपके सामने में सात जीवों के नाम रखे हैं जो बायोल्यूमिनेसेंट जीव हैं और ये चमकते हैं। तो दो जो मादा और जो नर होते हैं, तो मैं सबसे पहले बता देना चाहता हूँ कि मादा jugnu जो होते हैं उनके पंख नहीं होते और वे एक जगह ही चमकते हैं, और नर जो होते हैं वो उड़ते रहते हैं और आपको देखेंगे कभी इधर चमक रहे हैं कभी इधर चमक रहे हैं, और उन, और वो आकर्षित करते हैं मादा को। तो चलिए देखते हैं कि क्या कारण है जिनके कारण ये चमकते हैं जीव। ठीक है, तो उनमें केमिकल रिएक्शंस होता है। ठीक है, जब ऑक्सीजन, एटीपी, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट और केमिकल ल्यूसीफेरिन यानी लूसीफेरेस की मौजूदगी में मिलकर जब ये रासायनिक, तब jugnu के शरीर से चमकती हुई हरी, पीली और लाल रंग की रोशनी निकलती है। jugnu की खासियत है कि वे अपने शरीर से निकलने वाली रोशनी को कम, ज़्यादा और रोक भी सकते हैं। वे ऑक्सीजन की मात्रा को कंट्रोल करके ऐसा करते हैं। jugnu के फेफड़े यानी लंग्स नहीं होते हैं, उसके बावजूद भी वे बाहर से ऑक्सीजन को आंतरिक कोशिका इंटरनल सेल्स तक छोटे-छोटे ट्यूब्स होते हैं उसके जरिए जरिए पहुंचाते हैं, जिसे ट्रैकियोल्स कहते हैं। ऐसा बहुत सारे अध्ययन से पता चला है कि जिस नर jugnu की फ्लैश रेट यानी चमक बार बार जो ज़्यादा बार चमकता है, that is flash rate ज़्यादा होती है, वे मादा jugnu को ज़्यादा ही आकर्षित करते हैं। तो ये कुछ थी उनके बारे में फैक्ट्स jugnu के बारे में जो मैंने आपको बताई, share की। मैं आशा करता हूँ कि आप लोग को यह पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया तो प्लीज़ आप लोग इसे ज़्यादा से ज़्यादा share करें और comment में लिखें कि कैसा आपको लगा। मैंने अपने तरफ से कोशिश की कि आपको मैं बता सकूं jugnu के कुछ उसके फैक्ट्स के बारे में, तो मैंने आपको बताया है। और अंतिम में बो, बोलना चाहूँगा कि Helping Abhi जो चैनल है वो आप लोगों से ही है और आप लोगों के कारण ही बना है। ठीक है, तो प्लीज़ आप लोग like करें, share करें, कमेंट्स करें और last but not the least subscribe करना तो बिल्कुल नहीं भूलें, क्योंकि जितना ज़्यादा लोग subscribe करेंगे उतने ज़्यादा लोग को बेनिफिट होगा। और मैं हमेशा कोशिश करता हूँ, आप मेरे कोई भी पोस्ट को देख लीजिए, उसमें आपको इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलेंगी मैक्सिमम। तो आप लोग please like, share, comment, subscribe करें। Thank you.